सर्जिकल स्ट्राइक की बात करते हैं कि हमने इतने लोग मार गिराए, लेकिन प्रमाण कुछ नहीं, केवल झूठ का पुलंदा से ये राज कर रहे हैं।
नमस्कार। दिग्विजय सिंह के ऐसे बयान कोई पहली बार नहीं है। इससे पहले भी दिग्विजय सिंह और कांग्रेस के कई दूसरे नेता सर्जिकल स्ट्राइक पर, बालाकोट एयर स्ट्राइक पर सवाल खड़े करते रहे हैं। वो अक्सर सेना से सबूत मांगते रहे हैं। वो पुलवामा हमले को लेकर भी कई बार ये कह चुके हैं कि दरअसल ये पाकिस्तान की साजिश नहीं थी, बल्कि ये तो भारत सरकार की ही साजिश थी। लेकिन अक्सर हमने देखा है कि कांग्रेस के बड़े नेताओं ने, कांग्रेस अध्यक्षों ने, गांधी परिवार ने कभी इस तरह के बयानों से पल्ला नहीं झाड़ा, बल्कि उसको वो एंडोर्स ही करते नजर आए। लेकिन इसका नतीजा भी हम जानते हैं, अक्सर तमाम चुनावों में कांग्रेस को इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ा। आखिरकार कांग्रेस को लगा कि भाई उन्हें पार्टी को री इन्वेंट करने की जरूरत है, रीलॉन्च करने की जरूरत है। पार्टी को नहीं, यह कहना ज्यादा सही है कि राहुल गांधी को दोबारा से रीलॉन्च करने की जरूरत है, री इन्वेंट करने की जरूरत है। लिहाजा एक नई कवायद शुरू की गई, नाम रखा गया भारत जोड़ो यात्रा। कन्याकुमारी से कश्मीर तक राहुल गांधी हजारों किलोमीटर पैदल चल चुके हैं पिछले 3-4 महीनों में। लेकिन इस यात्रा के दौरान उनके कई बार बेतुके बचकाने बयान को छोड़ दे तो बहुत ज्यादा कोई कंट्रोवर्सी नहीं हुई। कांग्रेस के नेताओं को यह कहना जरूरी है कि भाई उन्होंने बड़ा संयम रखा और कोई कंट्रोवर्सी नहीं होने दी। इससे पहले जो बचकाने बयान वो देते रहे हैं, सेना विरोधी बयान जो देते रहे हैं, उस पर उन्होंने चुप्पी साध के रखी। लेकिन जैसे ही यात्रा Jammu Kashmir पहुंची, यहां आते आते जब कांग्रेस के नेताओं का धीरे धीरे जो नकाब है वो धीरे धीरे खुलने लगा और अंततः उन्होंने अपना असली रंग दिखा दिया। और फिर से दिग्विजय सिंह जैसे नेताओं ने बालाकोट एयर स्ट्राइक पर, सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल खड़े शुरू कर दिया और फिर से सेना से सबूत मांगने लगे।
सर्जिकल स्ट्राइक की बात करते हैं कि हमने इतने लोग मार गिराए, लेकिन प्रमाण कुछ नहीं, केवल झूठ का पुलंदा से ये राज कर रहे हैं।
पुलवामा हमले का भी जिक्र हुआ और फिर से यह कहना शुरू किया कि भाई दरअसल पुलवामा हमला तो भारत की ही साजिश नजर आती है। नतीजे में राहुल गांधी के आकर यह कहना पड़ा।
जो दिग्विजय सिंह जी ने कहा उससे मैं बिल्कुल अग्री नहीं करता हूं। हमारी आर्मी पर हमारा पूरा ट्रस्ट है। अगर आर्मी कुछ करे, सबूत देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं पर्सनली उनके स्टेटमेंट से कंप्लीटली डिसएग्री करता हूं और कांग्रेस पार्टी के ऑफिशियल पोजीशन भी यही है कि वो दिग्विजय जी का पर्सनल ओपिनियन है, वो हमारा ओपिनियन नहीं है।
यह पहली बार है जब राहुल गांधी को दिग्विजय सिंह के बयानों से कन्नी काटनी पड़ रही है। वो खुल के कह रहे हैं कि भाई देखिए, ये उनके निजी बयान है, पार्टी को पार्टी सबूत नहीं मांगना चाहती। सेना ने जो किया उससे सेना को सबूत देने की कोई जरूरत नहीं। निश्चित तौर पर इसका स्वागत होना चाहिए, लेकिन इसमें भी राहुल गांधी ने एक थोड़ा सा यहां पर भी दिग्विजय सिंह को वो एक राहत ही दे देना चाहते हैं, यानी गुड को बैड को। एक नेता सबूत मांगेगा, सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल खड़े करेगा और दूसरा आकर कहेगा कि दरअसल इसकी कोई जरूरत नहीं है। यानी दोनों ही देश के वोटर्स को जो सेना से सबूत मांगना चाहते हैं, जो कि कुछ ही लोग हैं, उनके वोट भी उनको मिले और ताकि इस तरह का बयान भी जाए कि दरअसल वो सेना विरोधी, देश विरोधी नहीं है। राहुल गांधी तो इस बयान को एंडोर्स नहीं करते।
उससे मैं बिल्कुल,
यानी गुड को बैड को खेलने की ये कोशिश यहां पर नजर आती है, वरना जरूर होता कि इस तरह के घटिया बयान देने के लिए दिग्विजय सिंह पर कार्रवाई की जाती, लेकिन दिग्विजय सिंह तो खुद भारत जोड़ो यात्रा के संयोजक हैं, उन्हीं का यह प्लान है जिसमें ये Jammu Kashmir आते आते फिर से उन्हीं गड़े मुर्दों को उखाड़ा जा रहा है, बेमतलब के मुर्दे जिसमें उनको अब तक करारी हार ही मिली है।
पर हमारा पूरा ट्रस्ट हम।
लेकिन इसमें एक बड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है जयराम रमेश को, जो कि कांग्रेस के मीडिया प्रभारी हैं, मीडिया विंग के वो प्रभारी हैं। हमने देखा कि सोमवार को आज तक जब सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर दिग्विजय सिंह के बयानों पर वो सवाल कर रहे थे, तब वो उनके माइक को फेंकते नजर आए। उसके बाद मंगलवार को भी हमने देखा कि जब भारत जोड़ो यात्रा में जम्मू क्षेत्र में जब यात्रा चल रही थी, मीडिया के कुछ लोग Digvijay Singh से बात करने की कोशिश कर रहे थे, तो उस वक्त भी Jairam Ramesh media को दिग्विजय सिंह से बात नहीं करने दे रहे थे और साफ तौर पर मीडिया को कि माइक को वो दूर फेंकते नजर आए।
But NIA has already presented a charge sheet in this regard. That's the bulkiest charge sheet that says that 19 people were in that charge sheet, including Masood Azhar, 19 people of Pakistan.
यहां से पता चलता है कि दरअसल Digvijay Singh संभव है कि वो रेबल हो चुके हैं, वो अब पार्टी नेताओं के काबू में नहीं है।
Enough, please allow her to walk. एक मिनट.
वो पार्टी कोशिश तो कर रही है कि दिग्विजय सिंह इस तरह के बयानों पर लगाम लगाए, लेकिन दिग्विजय सिंह शायद सुन नहीं रहे, या फिर संभव है कि जयराम रमेश ये कोशिश, ये नैरेटिव देने की, ये ऑप्टिक्स देने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए हम तो पूरी कोशिश कर रहे हैं दिग्विजय सिंह को किस तरह के बयान ना दे, लेकिन वो तो रॉन्ग एलिमेंट यानी कि विद्रोही हो चुके हैं, अब उन पर हमारा कोई जोर नहीं है। और इसीलिए राहुल गांधी ये भी नैरेटिव स्थापित करते नजर आते हैं कि दरअसल हमारी पार्टी कोई डिक्टेटर पार्टी नहीं है, सबको अपनी अपनी बात कहने का हक है। लेकिन क्या राहुल गांधी अपनी ही पार्टी नेताओं को छूट देते हैं कि वो सेना विरोधी बातें करें, देश विरोधी बातें करें और पाकिस्तान के उस नैरेटिव को स्थापित करने में मदद करें जो कि पाकिस्तान कई सालों से Jammu Kashmir के संबंध में इस तरह के नैरेटिव स्थापित करने की कोशिश करता रहा है, जिसमें पुलवामा हमला भी एक है।
इसका जवाब राहुल गांधी को देना पड़ेगा, इसको वो इतनी आसानी से नहीं वापस देते। लेकिन राहुल गांधी जवाब दे या ना दे, लेकिन भारत की एयरफोर्स में एयर मार्शल रहे रघुनाथ नाम्बियार ने दिग्विजय सिंह को जवाब दे दिया है, जो उनमें उन्होंने सबूत मांगे थे। रघुनाथ नाम्बियार बालाकोट एयर स्ट्राइक के 2 दिन बाद उन्होंने वेस्टर्न कमांड को संभाला था और उसको कमांडर इन चीफ बने थे। यानी वो सही आदमी है जो बालाकोट एयर स्ट्राइक के तमाम चीजों को, जो भी जिस तरीके से एयर स्ट्राइक हुई उसकी तमाम बारीकियों को, उनकी तमाम जानकारी उनके पास है और उन्होंने इसका जवाब दिया है। सुनिए,
This gentleman does not know what he is talking about. He's been misinformed and is not aware of the facts. I took over as the Commander-in-Chief of Western Air Command 2 days after the Balakot strike, and I'm fully aware of what transpired. Let me assure all of you that our brave pilots did exactly as they were briefed and achieved all the objectives that we had set for them. Please do not believe any lies and be rest assured that the Balakot airstrike was a thumping success.
साफ है कि जिस भारत जोड़ो यात्रा के मकसद से राहुल गांधी निकले थे, Jammu Kashmir आते आते उसकी हवा निकल गई, उसका सच सामने आ ही गया। अब यह यात्रा 30 जनवरी को श्रीनगर में खत्म होगी। यहां पर भी कुछ सवाल खड़े हैं कि वो लाल चौक पर झंडा क्यों नहीं फहराएंगे। इसको भी वो आरएसएस का एजेंडा बताकर इसको खारिज कर चुके हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि लाल चौक पर झंडा फहराए जाएंगे तो उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी यानी उनके वोटर्स नाराज हो सकते हैं। इस पर भी सवाल खड़े होते हैं कि भाई ये आखिर भारत जोड़ो यात्रा कैसे है? अगर देश के किसी हिस्से में झंडा फहराया जाता है तो वो आरएसएस की आइडियोलॉजी कैसे हो सकती है? ये तो कांग्रेस का भी काम है कि वो किसी भी क्षेत्र में झंडा फहरा सकते हैं। लिहाजा अभी भी भारत जोड़ो यात्रा पर सवाल जरूर खड़े होते हैं। सवाल इसलिए भी खड़े होते हैं कि इस देश में जब देश के प्रधानमंत्री अंडमान निकोबार के द्वीपों का नाम देश के परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रख रहे थे, ऐसे समय में कांग्रेस के नेता अपनी ही सेना से पराक्रम का सबूत मांग रहे थे। कैसे कैसे वो कांग्रेस को रीइन्वेंट कर पाएंगे, कैसे वो कांग्रेस को विजयी बना पाएंगे और कैसे राहुल गांधी को देश का लीडर बना पाएंगे जब उनको इतनी भी बात आसानी से समझ में नहीं आती। ये देश परमवीरों का अपमान कभी सहन नहीं करेगा। नमस्कार, जय हिंद।